Hello everyone, I welcome you all to our channel. तो जैसा कि बहुत सारे बच्चों का ये सवाल आ रहा था कि सर counselling कब करनी है, मतलब कि आखिर सबका नाम तो आ चुका वेटिंग लिस्ट में, जनरल लिस्ट में, हर कुछ सारी चीजें आ गई, बट अलग अलग courses B A, B Tech, B L L B, each and every courses जो भी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में अवेलेबल है उसकी counselling कब करनी है, किस डेट में करनी है, क्या सिलेक्टेड वालों को कब करनी है, नॉमिनेशंस वालों को कब करनी है, हर कुछ मैं इस वीडियो में सारी चीजों को कवर अप करूंगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ हमने बहुत सारे videos बना के रखे हैं Nomination कैटेगरी को लेकर के, AMU counsellings को लेकर के, इस चीज को आप देख लीजिएगा। Mandatory डॉक्यूमेंट्स क्या है इसको जरूर से चेकआउट कर लीजिएगा, क्योंकि यही आपके डॉक्यूमेंट्स काम आएंगे ड्यूरिंग counselling. साथ साथ आपको एक प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी इन्हीं वीडियो के नीचे में, जिसमें आपको पूरा प्रोसेस बताया हुआ है कि आपको counselling कैसे करनी है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी, उसके अलावा ईच एंड एवरीथिंग हर कुछ वहां पे डिस्कस किया हुआ है। Then after अब हम बात करते हैं कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की counselling की डेट्स की। तो जब हम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की counselling की डेट्स की बात करते हैं तो उसके लिए हमें कहाँ जाना पड़ता है, हमें जाना होता है A M U controller examinations dot com. अब बात करते हैं कब करनी है। जैसे कि अब मान लिया जाए कि अभी बीएड की counselling की डेट आई है, तो अब बीएड की counselling की डेट तो आ, डेट तो आ गई है, बट अब कुछ बच्चे कह रहे हैं कि मेरा Nomination लिस्ट में नाम है, कुछ बच्चे कह रहे हैं मेरा क्या वेटिंग लिस्ट में नाम है, तो मैं कब करूं। देखो, हर कोई ईच एंड एवरी पर्सन जो भी, जिनका भी नाम चाहे वेटिंग लिस्ट में है, Nomination में है, सिलेक्टेड में है, किसी भी लिस्ट में है, उनको counselling 28 तारीख से 2 तारीख में ही करनी है। जैसे कि इस कोर्स के लिए, जैसे अगर मैं बात करूं BE, BEd, MSc, MCA, MA, mass communication, इन सब की counselling 28 से 2 तारीख तक के बीच में करनी है। अगर आप इसके बाद करेंगे आपकी counselling नहीं ली जाएगी। ये आप मत सोचिएगा कि आपको राउंड 2 में आप बाद में करेंगे 17 से 18 जुलाई में, तो नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। इसी तरीके से अलग अलग कोर्सेज, जब भी आपका रिजल्ट आएगा, जब भी आपका counselling का डेट आएगा, जैसे B A B L L B की जैसे counselling की डेट की मैं बात करूं तो इसकी counselling की डेट क्या है, 26 से 28 तारीख। मतलब कल ये counselling शुरू हो चुकी थी, आज और कल, यानी कि कल 28 तारीख है, कल इसकी counselling फिनिश हो जाएगी, कल ये बंद हो जाएगा, तो इसके बाद आपको counselling करने का मौका नहीं मिलेगा। इसी तरीके से अदर कोर्सेज, जो भी कोर्सेज में जिसमें भी आपका नाम आता है, उसमें आपको क्या करना होगा, आपको जाके अपनी counselling की डेट देखनी होगी, उसी डेट में आप जाके counselling करेंगे, उसके आगे पीछे आप बिल्कुल नहीं करेंगे। साथ साथ आपका कंप्लीट प्रोसेस, हर कुछ, Hostel fee, हॉस्टल कैसे मिलेगा, कौन सा हॉस्टल आपको चूज करना, ईच एंड एवरीथिंग, हर कुछ आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक जाके आप चेकआउट कर सकते हो, वहां पे आपको टोटल डिटेल्स मिल जाएगी। आपको डॉक्यूमेंट्स में अब भी आपको कौन सा डॉक्यूमेंट सबमिट करना है, जैसे कि अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि अब भी Mandatory डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से हैं जिसके बिना आपका ADMISSION नहीं होगा, इसको वीडियो को जरूर से जाके देखिएगा, इसमें आपको सारी चीजें डिस्कस की हुई है कौन कौन से Mandatory डॉक्यूमेंट्स हैं, तो उन डॉक्यूमेंट्स के बगैर आपका ADMISSION नहीं होने जा रहा है, तो इसको जरूर से आप चेकआउट कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।